हेलो, हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन, उन्नीस यानी नाइनटीन के ऑनवर्ड देखेंगे। PREAMBLE वाला सेक्शन देख रहे हैं। 1990 से लेकर के अभी तक पॉलिटी एंड गवर्नेंस के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको हम लोग देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने है। How many types of justice, liberty, equality and fraternity in that order have been mentioned in the preamble of constitution of India. Bharat के SAMVIDHAN में कितने प्रकार की justice, liberty, equality and fraternity की बात की गई, गई है और उसको इनके ऑर्डर में जो है लिखना है। अब आपको इसके लिए ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, और पहले भी मैं कह चुका हूँ कि PREAMBLE आपको याद होनी चाहिए, PREAMBLE बहुत हेल्प करती है। अगर आप केयरफुली एग्जामिन करेंगे पूरे, आ, प-, PREAMBLE को तो आप पाएंगे तीन प्रकार की JUSTICE हैं, ज-, चाहे वो पॉलिटिकल JUSTICE हो, चाहे वो इकोनॉमिक JUSTICE हो या सोशल JUSTICE हो। तो JUSTICE कितने प्रकार की हो गई? वो है तीन प्रकार की। कौन से? Political, social and economical justice. उसके बाद में आती है liberty, ठीक है। liberty कितने प्रकार की अपने SAMVIDHAN में दी गई है? वो है पांच प्रकार की। अब वो पांच प्रकार की liberty कौन है? liberty ऑफ थॉट, ठीक है, सोचने की मतलब थॉट की। उसके बाद में, अ, liberty ऑफ एक्सप्रेशन, बोलने की, ठीक है, आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। बिलीफ की, आपकी आस्था क्या है, विश्वास क्या है, ठीक है, तीन ये हो गए। चौथा क्या है? फेथ की, ठीक है, फेथ, आप फेथ क्या, आपका फेथ क्या है, ठीक है। उसके बाद में वर्शिप की, पूजा पाठ करने की, ठीक है। तो ये हैं belief of thought, expression, liberty of thought, expression, belief, faith and worship. तो ये पांच प्रकार की जो है, आ, आपको liberty मिल जाएंगी। अब अगर आप एग्जामिन करेंगे तो पहला जो है तीन प्रकार का, आप तीन ऑप्शन पहले कहाँ दिख रहा है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ भी नहीं है, तो ये तीनों गलत हो जाएंगे। आप एलिमिनेशन लगाएंगे, पहला ऑप्शन तीन यही है और दूसरे पे पाँच, दूसरे पे पाँच भी आपको मिल रहा है, तो यहाँ से भी आप आंसर एलिमिनेशन से भी सही कर सकते थे। वैसे है EQALITY, दो प्रकार की EQALITY का बात कही गई है, एक है, अ, equality of status and opportunity, ठीक है, equality of status and opportunity की बात कही गई है, और उसके बाद में है fraternity, fraternity assuring the dignity of individual and the unity and integrity of nation, ये भी बात कही गई है। तो आप इसको, अ, पॉज करके अटेम्प्ट भी करें क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंडिया इज रिपब्लिक। हम रिपब्लिक क्यों हैं? क्योंकि जो है हमारे यहाँ कोई हेरिडिटरी रूलर्स नहीं है। हमारे यहाँ जो हमारा हेड ऑफ द स्टेट होता है which is president of India is elected, not hereditary in nature. तो इसीलिए हम क्या हैं, हम रिपब्लिक हैं। कई सारे देश हैं जो अच्छे डेमोक्रेटिक हैं बट वो रिपब्लिक नहीं है। India has people sovereignty because the preamble of Constitution of India begin with the word. हमने इससे पहले क्वेश्चन देखा था कि Indian people has ordered, uh, to framing the constitution of India. Question इससे पहले हम लोगों ने देखा था कि जो भारत का SAMVIDHAN बना उसको किसने आ, किसके द्वारा आदेशित है, वो पीपल ऑफ इंडिया के द्वारा आदेशित है। हम लोग सोवरेन क्यों हैं? क्योंकि हमें कोई डिसीजन लेने के लिए किसी और पर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है, कोई एक्सटर्नल पावर का इन्फ्लुएंस नहीं है, आ, हमें किसी और देश पर निर्भर होने की जरूरत नहीं है। उन्नीस सौ चौरानबे का क्वेश्चन है and we the people of India means we the people of India है is we are the sovereign nation. अगला क्वेश्चन है कि where have the words we the people of India has been use, ये शब्द कहाँ पर लिखा गया, ये शब्द लिया कहाँ से गया है? अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से ये शब्द लिया गया है we the people of India, और ये कहाँ पे लिखा गया है? Preamble of constitution of India 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है। आप अटेम्प्ट करें, पॉज करें, फिर लिखें। All individuals are fully and equally humans, हम सभी लोग क्या हैं? फुली एंड इक्वली ह्यूमन हैं, इसमें कोई भेदभाव नहीं है। ये कौन सा प्रिंसिपल है? This is principle of universalism. Socialism क्या होता है आपको पता है। सोशलिज्म हमने बिपिन चंद्रा करते समय बहुत डिटेल में सोशलिज्म का history and rise of left wing ये सब डिटेल में देखा हुआ है। और socialism is an economic ideology which believes in the equal distribution of resources. Holism क्या है? होलिज्म का मतलब होता है होल, ठीक है, किसी होल से भी समझ सकते हैं आप। होलिज्म का मतलब है किसी भी चीज़ को सेगमेंट में नहीं देखना चाहिए, ठीक है, जैसे किसी भी चीज़ को है तो उसको होल पार्ट में ही देखो। आ, ये ये जनरली जो पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स या ऑप्शनल पढ़ते हैं वो लोग या पॉलिटिकल साइंस से बहुत अच्छे से अवेयर हैं, उनके लिए हेल्पफुल है। लेकिन अब आपको देखो प्रीलिम्स में भी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया तो आगे भी ऐसे चांसेस हैं। इंटरकनेक्शनिज्म का क्या मतलब है कि सारी चीज़ें आपस में इंटरकनेक्शन है, शब्द को ही आप पकड़ लीजिए, वहीं से ये सारे मीनिंग आपको निकल के चले आते हैं। अगला क्वेश्चन है question number 24, which among the following is the correct expression of the term secular. हम सेकुलर हैं क्योंकि हमारे देश में जो सरकार है उसका कोई धर्म नहीं है, ठीक है। State will maintain equidistant from each and every religion, ठीक है, इसका मतलब होता है we are secular. Secularism means इसका ये मतलब नहीं है कि हमारे पास कई सारे देश हैं, हमारे पास रिलीजियस फ्रीडम है, ठीक है, will of individual, ये सारे ऑप्शन गलत हैं। We are secular nation because our state has no religion, first thing, and second thing is our state will maintain equidistant from each and every religion. अगला क्वेश्चन है which of the following word is not in the preamble to the constitution of India. तो पब्लिक वेलफेयर नहीं है, पब्लिक वेलफेयर कहाँ पर है? आपको पब्लिक वेलफेयर का कॉन्सेप्ट डीपीएसपी में देखने को मिलेगा। बाकी सोरेन है, सोशलिस्ट है, इसको 42 अमेंडमेंट में ऐड किया गया था। सेकुलर है, ये भी 42 अमेंडमेंट में ऐड किया गया था और 2005 में एक क्वेश्चन पूछा गया। अगला question, pause it, attempt it, which of the following liberty is not embodied in the preamble of constitution of India. Liberty of thought है, लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन है, लिबर्टी ऑफ बिलीफ है, लिबर्टी ऑफ फेथ है, लिबर्टी ऑफ वर्शिप है, बट इकोनॉमिक लिबर्टी नहीं है, इकोनॉमिक JUSTICE है, ठीक है। अगर पूछा जाए economic, social and political justice है, बट नॉट इकोनॉमिक लिबर्टी, ठीक है। JUSTICE के साथ अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता तो सही हो जाता।
Pause it, attempt it. Question number 27, which of the following reflect reflect the most appropriate relationship between laws and liberty. ये 2018 का क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपके जो है कॉमन सेंस और, अ, ये क्वेश्चन गलत होने के अभी काफ़ी चांसेस है। पॉज करिए, अटेम्प्ट करिए। लेकिन आप एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि अगर हम मैं आपसे कहूँ कि कानून ज़्यादा हैं, किसी भी देश में बहुत ढेर सारे कानून हैं, if there are more laws, तो क्या वहाँ पर लिबर्टी या स्वतंत्रताएँ वहाँ पर कर्टेल की जाएंगी, कर, कर ली जाएंगी? मतलब कानून की अधिकता का मतलब ये नहीं होता कि आपकी स्वतंत्रता कम ही हो जाएगी, ये हमेशा सत्य नहीं है। तो इसलिए पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा। कानून अधिक है इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी लिबर्टी लेस है। If there are no laws there is no liberty, हाँ ये सही है, क्योंकि अगर कानून नहीं होंगे तो आपको लिबर्टी कौन देगा? फिर एक तरह का डिसऑर्डर होगा, एक तरह की अनार्की होगी, एक तरह का डिक्टेटरशिप होगा। कानून होने का मतलब ही है कि आपको लिबर्टी देना देगा कोई, और लिबर्टी का मतलब ही क्या होता है? स्वतंत्रता का मतलब ये नहीं होता कि आप किसी के साथ अन्याय करोगे। जैसे आप आर्टिकल न-, न-, 19 पढ़ते हो तो 19 का 2 भी तो पढ़ना चाहिए हमें। 19 के 2 में देखो कितनी, आ, कितना अच्छा शब्द लिखा हुआ है, विद रिजनेबल रिस्ट्रिक्शन। आप के, का स्वतंत्र होने का मतलब नहीं कि आप किसी के, के साथ इंजरी कर देंगे, उसको हर्ट करेंगे, नहीं। तो ऑप्शन बी है इसका सही हो जाएगा। और ऑप्शन, अ, स-, अ, 3 भी आप देख सकते हैं और चौथा भी देखें, if, if laws are change too often liberty is in, in danger. नहीं, हमारे देश में भी देखो कानून बदले जाते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि लिबर्टी हमारी खतरे में, तो ये भी हमेशा सही नहीं है। कुछ केसेस में सही हो सकता है लेकिन हमेशा सही नहीं है। और सी ऑप्शन भी है, if there is a liberty laws have to be made by the people. ऐसा भी नहीं है कि आपको स्वतंत्रता है तो लोग ही जो है, अ, कानून बनाएंगे, ठीक है। तो आप ये, ये सारे बाकी स्टेटमेंट उतने ज़्यादा जो है इफेक्टिव नहीं है जितना बी है। If there is no laws there is no liberty. क्यों? क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल, अ, की History आप देखो, चाहे वो यूरोपियन कॉन्सेप्ट हो चाहे वो अमेरिकन कॉन्सेप्ट हो, वहाँ पर आपको यही मिलेगा कि कानून के द्वारा ही लोगों को स्वतंत्रता मिली है। नहीं, आप अमेरिका में देखो ब्लैक इंडियंस की क्या हालत थी, ठीक है। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद यूरोपीय में, यूरो-, यूरोप में द वर्किंग आवर्स के क्या कंडीशन थे, तो जब कानून बनाया गया तभी उनको स्वतंत्रताएँ दी गई। और महिलाओं की क्या स्थिति थी, फ्रेंच रेवोल्यूशन देखो, EQALITY, liberty, fraternity सब ये सब आया। तो इसलिए जो है option B is most appropriate and correct. Which of the following is not mentioned in the preamble. हाँ, अगेन ये क्वेश्चन देखो 2013 में पूछा गया। रिलीजियस JUSTICE जो है हमारे PREAMBLE में नहीं लिखा गया, इवन रिलीजियस शब्द ही हमारे PREAMBLE में नहीं लिखा गया है। इकोनॉमिक JUSTICE है and political justice is also yes and social justice is also present in the preamble, but religious justice is not present or mentioned in the preamble of Holy Constitution of India. Next question is which of the following objective is not embodied? देखो ऑब्जेक्टिव क्या, liberty of thought है, yes, expression yes, belief yes, 2017 में क्वेश्चन पूछा गया, but economic liberty no, this is not mention. Next question, and ये क्वेश्चन आखिरी है, Which of the following is true in relation to the preamble of Constitution of India? The word socialist and secular were not part of the preamble on the enforcement. Enforce हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को। इस समय सोशलिस्ट एंड सेकुलर शब्द नहीं थे। यस नहीं थे, ये सही है। क्यों नहीं थे? क्योंकि ये बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में ऐड किए गए। The above mentioned word were inserted, ये भी गलत है, नहीं 1976 में इंसर्ट किए गए थे, पचासी में नहीं किए गए थे, छिहत्तर में किए गए थे। ये तो है पार्ट है, इस समय है, 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो पहला सही हो जाएगा ऑप्शन वन। अगले जो क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन हम लोग यहाँ से देखेंगे, ढेर सारे क्वेश्चन हैं, कितने सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था। Which of the which part of Indian constitution has been describe as soul of Indian constitution, ठीक है, तो PREAMBLE को ही कहा गया है सॉल। कितने एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया, यही मेरा मकसद है, आपको शार्प रिवीजन कराया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 32 से देखेंगे, 32 से 45 तक। Have a good.